नमस्कार, Manu delsaria classes में आपका स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे राजस्थान के इतिहास के प्रमुख स्रोतों के बारे में। तो अगर हम इतिहास के प्रमुख स्रोत देखते हैं तो कौन-कौन से स्रोत होते हैं इतिहास के? जो भी खुदाई के दौरान उस टाइम पीरियड में जब अब खुदाई होती है तो उसमें जितने भी मर्दभांड, जितने भी सिक्के, हमें शिलालेख और स्तंभ लेख प्राप्त हुए हैं, वो सभी क्या होते हैं, इतिहास को जानने के स्रोत होते हैं। तो राजस्थान में हम आज पढ़ेंगे सिक्कों के बारे में, जितने भी स्तंभ लेख प्राप्त हुए हैं उनके बारे में, शिलालेख प्राप्त हुए हैं उनके बारे में, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन बनता है कि निम्नलिखित जो शिलालेख है वो किसके द्वारा लिखा गया था, उसकी रचना किसने की थी, या फिर उसका शिल्पकार कौन था और किसके, किस राजा के संबंध में थी, या फिर कौन से सम्राट के बारे में इसमें बताया गया है। तो सबसे पहले हम देखते हैं जनपदों के बारे में। राजस्थान में दस जनपद। सबसे पहला है मत्स्य। मत्स्य वाला क्षेत्र आता है जयपुर, अलवर और भरतपुर वाला क्षेत्र। कुरुक्षेत्र, कुरुक्षेत्र में आता है अलवर, भरतपुर और जयपुर वाला क्षेत्र। मत्स्य क्षेत्र ही क्या है, कुरुक्षेत्र है। सूरसेन, सूरसेन में देखो अलवर का तो पूर्वी भाग है, धौलपुर है, भरतपुर है और करौली, इन सभी को मिला के कौन सा बन जनपद बना, सूरसेन। राजन्य में आता है भरतपुर वाला क्षेत्र। सिवी में आता है नगरी, नगरी और चित्तौड़गढ़ वाला क्षेत्र। योधे, योधे में ऊपर दिख रहा है आपको श्रीगंगानगर और हनुमानगढ़ वाला क्षेत्र। मालव में जयपुर, अजमेर और टोंक वाला क्षेत्र। साल्व जाति में भीनमाल, सिरोही और सांचौर वाला क्षेत्र। साल्व जनपद में आता है अलवर वाला क्षेत्र। देखो मैंने इसमें शो भी कर रखा है। अर्जुनायन में कौन सा है, अलवर और भरतपुर वाला क्षेत्र है। राजन्य में एकल अकेला भरतपुर है। मालव में आता है जयपुर, अजमेर और टोंक वाला क्षेत्र। सूरसेन को धौलपुर वाला क्षेत्र है, वो सूरसेन जनपद है। यहाँ पे शिव नगरी, ये कहाँ पे कौन सा क्षेत्र है, शिव में नगरी और चित्तौड़गढ़ वाला क्षेत्र कौन सा कहलाता है, शिवी जनपद। तो ये हैं आपके जनपद। अब देखते हैं हम सिक्के कौन कौन से कहाँ कहाँ प्रचलित हैं, तो इन सिक्कों को आपको ध्यान में रखना है। बीकानेर में, बीकानेर में सबसे पहले बीकानेर वाले पढ़ते पढ़ते हैं। बीकानेर में है गजशाही, मोरझाल, ध्वज, त्रिशूल और चंवर। ये सभी कहाँ के फेमस थे, बीकानेर में। बीकानेर में चले गजशाही, मोरछाल, ध्वज, त्रिशूल और चंवर सिक्के। जैसलमेर में अखेशाही, नाणा, मोहम्मद शाही और डोडिया, ये जैसलमेर में सिक्के थे। जोधपुर में विजय शाही, भीम शाही, गधिया और फदिया। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, गधिया कौन सा सिक्का है जिसमें गधे का चिन्ह है, तो गधिया और फदिया जोधपुर में, विजय शाही और भीम शाही जोधपुर में। अब जयपुर में कौन कौन से सिक्के चलते थे, जयपुर में चलते थे झाड़ शाही, मोहम्मद शाही। शाहपुरा में, जयपुर के पास ही शाहपुरा है, उसमें ग्यार सिंधिया, ये सभी सिक्के चलते थे जयपुर के अंदर। और यहाँ पे इस साइड में अल, अलवर में चलता था रावशाही और हाली का सिक्का।
और यहाँ पे धौलपुर वाला क्षेत्र है, उसमें चलता था तमंचा शाही सिक्का। तमंचा शाही सिक्का क्यों कहा गया धौलपुर के अंदर ये जो सिक्का चलता था? क्योंकि इसमें तमंचा का चिन्ह था। बूंदी में सिक्के चले हैं चांदोड़ी। चांदोड़ी जो सिक्का चला है वो चांद कुंवरी है, राजकुमारी थी चांद कुंवरी, उसकी वजह से इस सिक्के का नाम पड़ा था चांदोड़ी। स्वरूप शाही, पारुथम, रामशाही, कटार शाही और ग्यारसना चेहरे शाही, ये सभी कहाँ के हैं? बूंदी के हैं। रामशाही, स्वरूप शाही, चांदोड़ी, पारुथम, कटार शाही, ग्यारसना और चेहरे शाही, ये कहाँ के हैं? बूंदी के हैं। उदयपुर में चितौड़ी और शाह आलमी, ये उदयपुर के सिक्के। डूंगरपुर में है उदय शाही, पिनसीरिया और त्रिशूलिया, ये कहाँ के हैं? डूंगरपुर के हैं। नीचे देखो बांसवाड़ा के लिखे हुए हैं। बांसवाड़ा में चलता था सालिम शाही, लक्ष्य शाही और उदयपुरी सिक्का, ये कहाँ का है? बांसवाड़ा का। और प्रतापगढ़ में सिक्का चलता था आलम शाही का। झालावाड़ में चलता था सिक्का मदन शाही। मदन शाही किस प्रकार का सिक्का था, क्वेश्चन पूछा हुआ है, तो मदन शाही था तांबे का सिक्का। तमंचा शाही को तमंचा शाही क्यों कहा गया है? क्योंकि इसमें तमंचे का चिन्ह था। अब आता है कोटा। कोटा में चलता था गुमान शाही, डुबू शाही। डुबू शाही क्या था? एक तांबे का सिक्का था। और उसी अंदर कोटा के अंदर गुमान शाही, डब्बू शाही, चलनी, हाली और मदन शाही, ये सिक्के चलते थे कोटा में। कोटा और बांसवाड़ा इन दोनों में एक सिक्का और चलता था सालिम शाह का सिक्का, कोटा और बांसवाड़ा। अब यहाँ पे देखो मुगलकालीन सिक्के अलग से पूछे जाते हैं और गुप्तकालीन सिक्के अलग से पूछे जाते हैं कि मुगलकालीन सिक्के कहाँ कहाँ। तो मुगलकालीन सिक्के नीचे दे रखा मैंने एक डॉट, ब्लू कलर का डॉट है, तो बांसवाड़ा, सिरोही, कोटा और जोधपुर, जयपुर, झुंझुनू और चूरू, यहाँ पे कौन सा सिक्का चलता था? मुगलकालीन सिक्के चले थे। गुप्तकालीन देखो मैंने ग्रीन कलर के डॉट से इसको दिखा रखा है, अजमेर, टोंक और जयपुर, भरतपुर। नीचे वाले साइड में नहीं है, ये इसी चार ही जगह पे हैं प्राप्त हुए हैं, भरतपुर, जयपुर, अजमेर और टोंक में गुप्तकालीन सिक्के। अब कुछ सिक्के हैं कौन से शासकों के द्वारा कौन से सिक्के चलवाए गए थे, तो प्रतिहार शासकों के द्वारा चलाया गया था आदि वराधर्म, वनायक धर्म और वराधिम, वराधर्म में विसोपक, इतने याद रख लो आप, वरा धर्म में और विसोपक, ये सिक्के चले थे प्रतिहार शासकों के द्वारा। इसमें देवी, वृषभ, अश्वरोही और मछली का चित्र अंकित था प्रतिहार शासकों के द्वारा जो सिक्के चलाए गए थे उनमें। नेक्स्ट आता है कछवा शासकों के द्वारा। कछवा शासकों ने चलाया था जाट शाही और मोहम्मद शाही सिक्का। ब्रिटिश सरकार ने चलाया था कलदार का सिक्का। कलदार जो सिक्के चले थे उसको कलदार कहते थे। चौहानों ने रूपक, दिनार, विसोपक और द्रम, ये विसोपक और द्रम चलाए थे प्रतिहार शासकों ने भी और चौहानों भी ने भी ये चलाए हैं।
अलवर में अक्षय शाही सिक्का, मेवाड़ में त्रिशूलिया, डिंगला, उदयपुरी, भिलाड़ी ये सभी सिक्के चलते थे। और इसमें इंपॉर्टेंट बात है कि जो भिलाड़ी सिक्का था वो है चांदी का, और यहाँ पे मेवाड़ क्षेत्र में सोने और प्लस चांदी इन दोनों के सिक्के चलाए थे बप्पा रावल ने। ग्यारह सौ बानवे में पृथ्वीराज चौहान का एक सिक्का प्राप्त हुआ है ग्यारह सौ बानवे में खुदाई के दौरान, जिसमें पृथ्वीराज चौहान और मोहम्मद बिन साम के नाम के इन दोनों के नाम लिखे हुए हैं इस सिक्के के ऊपर। डब्बू शाही मारवाड़ का एक तांबे का सिक्का था। क्वेश्चन आता है कि डब्बू शाही क्या था, तो डब्बू शाही है मारवाड़ का तांबे का सिक्का। अब कुछ शिलालेख प्राप्त हुए हैं, उन शिलालेखों के बारे में आपको पता होना चाहिए। तो सबसे पहले बिजोलिया शिलालेख, बिजोलिया शिलालेख है वो, वो करता है चौहानों का उल्लेख, चौहान शासक हैं उनके उल्लेख करता है। इसका रचनाकार है गुण भट्ट और इसके निर्माता है बिजोलिया शिलालेख के श्रावक लोला लोलार्क। तो ये इसके रचनाकार कौन है, गुण भट्ट, नाम याद रखना है। निर्माता है श्रावक लोलार्क। चरवे का शिलालेख, चरवे का शिलालेख है वो उदयपुर के महाराजा जैतर सिंह, तेज सिंह और राम सिंह के बारे में लिखा गया है। चिरवे के शिलालेख में इसका लेखन किया है पार्श्वचंद्र रतन प्रभु सूरी ने और इसके निर्माता हैं देलन केल सिंह। ये दो नाम हैं, देलन और केल सिंह ने चिरवे के शिलालेख का निर्माण किया है। आबू लेख, आबू लेख में जो लेख है उसमें लिखा गया है बप्पा रावल से लेके समर सिंह के टाइम पीरियड का जितना भी उल्लेख है वो सभी लिखा गया है आबू लेख में। इसके रचनाकार है वेद शर्मा और शुभचंद, ये दो नाम है, वेद शर्मा और शुभचंद ने लिखा है आबू लेख और शिल्पकार है इसके करम सिंह। नेक्स्ट आता है कि पार्श्वनाथ मंदिर लेख, पार्श्व पार्श्वनाथ जो मंदिर लेख प्राप्त हुआ है उसमें तेज सिंह के बारे में लिखा हुआ है। समदेश्वर लेख, समदेश्वर लेख में राजा मोकल के बारे में लिखा गया है। इसके रचनाकार हैं एकनाथ और विसल और इसके शिल्पकार हैं मन्ना। रणकपुर प्रशस्ति है उसमें कुंभा के बारे में लिखा गया है और इसके शिल्पकार थे देपा। राय सिंह प्रशस्ति में राय सिंह बीकानेर के थे उनके बारे में लिखा गया है और इसके रचनाकार थे जेरता जैन मुनि, जेता जैन मुनि है, जयता जैन मुनि, उन्होंने इसके रचना की है। कुंभलगढ़ जो प्रशस्ति है उसके उसमें लिखा गया है कुंभा और हमीर तक का टाइम पीरियड का जितने भी घटनाएं हैं उनके बारे में लिखा गया है और इसके रचनाकार थे महेश। कुंभलगढ़ प्रशस्ति के बारे में क्वेश्चन पूछा हुआ है कि कुंभलगढ़ प्रशस्ति किसने लिखी थी, रचनाकार कौन थे, तो महेश रचनाकार थे। जगन्नाथ प्रशस्ति में उदयपुर के बारे में है और इसके रचनाकार हैं कृष्ण भट्ट और इसके शिल्पी हैं माणा मुकुंद। श्रृंगी ऋषि लेख, श्रृंगी ऋषि लेख है उसमें मोकल और उदयपुर राजा, उदयपुर के राजा थे मोकल, उनके बारे में लिखा गया है। इसके रचनाकार है वाणी विलास योगेश्वर और इसके शिल्पी हैं फन्ना। हरकेली नाटक अभिलेख ये लिखा है विग्रहराज चतुर्थ ने और इसके रचनाकार हैं हरकेली नाटक, ये विग्रहराज चतुर्थ के बारे में लिखा गया है और रचनाकार भी कौन है इसके, विग्रहराज है। अथुर्णा प्रस्तुति, अथुर्णा प्रस्तुति है वो राजा परमार, परमार राजा थे उनके बारे में है। इसके रचनाकार है विजय और अस्त्राज और इसके शिल्पकार है गंदाग।
किराड़ू लेख, किराड़ू लेख के जो किराड़ू लेख में चालुक्य शासकों के बारे में लिखा गया है और इसके रचनाकार है यशोदेव और इसके शिल्पकार हैं नरसिंह यशोधर। सुंदा पर्वत, सुंदा पर्वत जो लेख है वो नाडोल के शासकों के बारे में है। इसकी रचना की लिखी है जैसा ने और इसके शिल्पकार हैं जय मंगलाचार्य। अचलेश्वर लेख, अचलेश्वर लेख है वो गुहिल शासकों के बारे में है। इसकी रचना की है शुभ शुभचंद्र वेद शर्मा ने और इसके शिल्पी हैं करम सिंह। नागदा लेख, नागदा लेख गुहिल वंश के बारे में है और इसके शिल्पी हैं धारणा। नेमिनाथ मंदिर प्रशस्ति, नेमिनाथ मंदिर प्रशस्ति है, उसके रचनाकार है सोमेश्वर और इसके शिल्पी हैं चंडेश्वर। वेदनाथ मंदिर प्रशस्ति, इसके रचनाकार है रूप भट्ट और इसके शिल्पी हैं रूपी। और नार नार, नारलाई लेख, नारलाई लेख है, उसके रचनाकार है ईश्वर सूरी और इसके शिल्पी हैं सोमा। तो ये वेदनाथ मंदिर जितनी भी प्रस्तुति प्राप्त हुई है उनकी आप स्क्रीनशॉट ले लेना और इसको अच्छी तरह से पढ़ लेना। Okay, thank you for watching my video.